वेलकम टू सपनों का ग्यान हम अपने सभी दर्शकों को उनके सपने की व्याख्या के फेवरेट चैनल सपनों का ग्यान पर स्वागत करते हैं आज हम जिस लुद्दे पे चर्चा कर रहे हैं वो है सपने के अंदर किसी से अलग होना अलविदा कहना या फिर आपस में एक दूसरे से जुदा हो जाना अगर कोई विक्ती सपने में देखता है कि उसने किसी दूसरे विक्ती को रुफसत किया है अलविदा कहा है या खुद से अलग किया है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला अगर मेरड है तो अपनी वाइफ को तलाक देगा उनके दरम्यान सेपरेशन हो जाएगी और अगर खाब देखने वाले के घर में कोई मरीज है तो इसका मतलब है कि अल्ला न करे उसकी डेथ होगी और अगर कोई अपने घर से निकल कर किसी दूसरे कंट्री का सफर करना चाहता है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला एक लंबे अरसे तक अपने मुलक से अपने कंट्री से दूर रहेगा और अगर कोई विक्ती अपना सोर्साफ इंकम तब्दील करने के बारे में सोच रहा है कि वो एक बिजनस को छोड़ के कोई दूसरा शुरू कर ले तो इसका मतलब है कि वो ये स्टार्ट करेगा और उसे इसके अंदर बहुत जादा प्रॉफट और फाइदा हासिल होगा इसी तरह अगर किसी ने देखा कि उसने अपनी वाइफ को अपने से अलग किया है उसे अलविदा कहा है या उससे अलग हुआ है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला अपनी वाइफ को तलाद देगा और अगर कोई विक्तिस अपने के अंदर ये देखता है कि उसने अपनी वाइफ को अलग किया है तो इसका दूसरा मतलब ये भी है कि दोनों के दरम्यान में अलहदगी होगी वो मोत की वज़ा से हो यानि किसी की डेथ हो जाए या फिर उनके अंदर कोई छगड़ा हो जाए इसी तरह अगर कोई विक्ती सपने के अंदर ये देखता है कि वो अपनी चेर पर अपनी बिजनस के मुकाम पर ये किसी ऐसी जगा पर जहां वो किसी बहुत बड़े ओधे पर काम करता हो वहां से अलग हुआ है तो इसका मतलब है सपना देखने मला अगर बिजनस करता है तो उसे बिजनस में लास होगा अगर वो किसी पॉलिजिकल पॉटी से तालक रखता है तो वो उस से अलग होगा अगर वो एक्तिदार में है या जिस भी मनसब पर जिस भी ओधे पर जिस भी डेजिनेशन पर वो जो भी जौब या काम कर रहा है उसे उसमें लास होगा और वो अपना वो मुकाम खो बैठेगा इसी तरह अगर कोई विक्ति सपने के अंदर ये देखता है कि उसने लोगों से अलविदा हुआ है और तोबा की है या तोबा करकर अलविदा हुआ है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला बुरे कामों को छोड़कर गुनाहों को छोड़कर पापधरी जिन्दगी को छो इसी तरह अगर कोई विक्ती सपने में देखे कि वो जिस से शादी की होप लगाए बैठा है उससे अलग हुआ है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला अपने लवर के साथ कभी भी मिल नहीं सकेगा मैं आशा करता हूँ कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने अनुमती चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ